Welcome back to Dishamama daily life vlogs. तो फ्रेंड्स, आज माता लक्ष्मी के तो दूसरे दूसरे गुरुवार के ये ब्लॉग है मेरा। तो आप जैसे देख सकते हैं कि मैं सुबह सुबह सारी लिपा पोछा कर ली थी, लाल मिट्टी से भी लिपाई कर दी थी, मेरे आप प्रीवियस ब्लॉग में देख सकते हैं। तो अभी हम जो चावल भिगो कर रखे थे ना, उसे ग्राइंडिंग करके ले आए हैं और उसी से ही हम माता के पूजा के लिए jhoti बनाते हैं। तो अगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले तो अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और मेरा वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। आज माता लक्ष्मी की हम पूरी तरह से स्थापना विधि मैं आपको बताऊंगी, तो देखते रहिए वीडियो में। तो यहाँ पर मैं आपको आसानी से कैसे हम laxmipaad बना सकते हैं वो दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं इस तरह आप हाथ को मुठा बनाकर चावल की जो हमारी jhoti की चीता है ना, तो उससे हम laxmipaad बना सकते हैं। दोनों हाथ से दोनों पैर बहुत आसानी से बन जाती है, आप जैसे कि देख सकते हैं। इसी तरह थोड़ा आप ऊपर से दे देंगे तो इस आसानी से जिसको भी ये बनाना नहीं आता होगा वो भी बना लेगा। तो हम जब छोटे-छोटे थे ना तो हमें नहीं बनाना आता, तो हम ऐसे ही बनाते थे अपने घर में माँ माँ को देखकर, दोनों हाथों को लेकर चावल में डुबा कर इसी तरह से jhoti बनाते थे। तो ये बहुत आसान होती है बनाना। तो आपको मेरा ये jhoti जो laxmipaad का चीता है ये कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और ये देखिए, आप देख सकते हैं मैं उस तो darwaje के हमारे चौकाठे पर jhoti बना दी है। तो अभी रात के तीन बजे हैं। मैं उठकर पहले jhoti जो हमारा है ना वो सूख गया है, तो उसकी मैं थोड़ा सा फ़ोटो ले लेती हूँ आपको शेयर करने के लिए, क्योंकि मैं सारी jhoti शूट नहीं की थी कल रात को, तो इसी वजह से आज सुबह सुबह उठकर ही मैं jhoti की सारी फुटेज ले ली ताकि आप सबके साथ शेयर कर सकूँ। मेरा ये jhoti आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। ये देखिए, ये माता का आस्थान है, यहाँ पर शंख चक्र गदा और पद्म का बनाया हुआ है। और ये देखिए, मैं नहा कर आ गई हूँ और मैं थोड़ी सी तैयार हो जाऊँगी, उसके बाद हम पूजा करने शुरू करेंगे।
तो मैं अपनी सिंदूर लगा लेती हूँ। जैसे कि आपको पता है, पूजा से पहले हर सधवा नारी को सिंदूर लगाना चाहिए, उसके बाद ही पूजा करना चाहिए। आज माता लक्ष्मी की दूसरी गुरुवार की व्रत है और आज के हमारी पूजा विधि क्या क्या है, आज हम कैसे पूजा करते हैं, आज के पूजा में क्या क्या प्रसाद लगता है, वो सारी चीज़ें मैं आपको पूरी डिटेल से आज बताऊंगी। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। तो पहले हम दीप लगाकर आ, माता की स्थापना करेंगे, उसके बाद, क्योंकि हमारे यहाँ दीप लगाने से ही पूजा का शुरुआत शुभारंभ होता है। तो मैंने दिया लगाकर शंख बजाकर पूजा शुरू कर दी और आस्थान सजा रही हूँ। आस्थान सजाकर उसके ऊपर हम लक्ष्मी माता की स्थापना करेंगे। उससे पहले हमें सबसे पहले जो हमें मानना होता है ना कि हमें गणेश प्रभु जी की स्थापना की जाती है। हमारे यहाँ जो भी पूजा हो उससे सबसे पहले उसमें गणेश प्रभु जी की स्थापना होती है। तो देखिए आप, मैं गणेश जी को यानी कि हमारी जो शुभ कलश होती है उसे स्थापना कर रही हूँ। उसके बाद ही मैं माता लक्ष्मी की स्थापना करूँगी। तो ये देखिए मैं mata laxmiji की स्थापना करती हूँ। पहले आप माता लक्ष्मी की जो आपके पास जो भी फ़ोटो है तो आप रख लीजिए। उसके बाद मेरे पास माता लक्ष्मी की, आप जैसे कि आपको पता है पिछले ब्लॉग में छोटा सा एक विग्रह है माता लक्ष्मी की, उनके पास दो छोटे-छोटे हाथी है उनके वाहन, तो उनकी उनको उनके आस्थान के साथ ही मैं बिठाकर उनकी पूजा करती हूँ। लेकिन मैं कह देती हूँ, हमारे अगले जो माणावसा गुरुवार आते हैं ना, आखिरी गुरुवार, तो उसमें है ना पूजा बिल्कुल ही अलग प्रकार की होती है। यहाँ वहाँ पर माता लक्ष्मी की विग्रह की नहीं, आ, धान की बना हुआ बेंटी की पूजा होती है। तो वो मैं आपको अगले वीडियो में ज़रूर शेयर करूँगी, देखना मत भूलिएगा, ज़रूर देखिए याद से। और ये देखिए यहाँ पर हम mata laxmiji की स्थापना कर रहे हैं। उनके उसके बाद उनके उनको अच्छी तरह से फूल से सजा लेंगे और चावल रखकर उस पर हमारी जो laxmipuja की गुआ होती है तो उसे भी रख ली है हम, और माता को अच्छी तरह से सजा लेंगे। और उसके बाद माता को और प्रभु गणेश जी को सिंदूर भी चढ़ा देंगे, चंदन भी चढ़ा देंगे। उससे पहले हम पूर्ण कलश, पानी का कलश रखेंगे माता के पास, और माता के पास जो भी हम प्रसाद चढ़ाएंगे बाल धूप में वो रखेंगे। जैसे कि हमारे यहाँ हर पूजा में बाल धूप में छेना, गुड़ और केला माता के सबसे पसंदीदा है, तो वो प्रसाद लगता है। और उसके साथ ही जो हमारे लक्ष्मी पुराण पुस्तक है, पुराण है, तो उसका जो किताब है उसे भी रखेंगे और पूजा शुरू करेंगे। आप देख सकते हैं मैं पहले गणेश जी को, अपनी कलश जी को बंदापना कर रही हूँ, उसके बाद माता जी की बंदापना करूँगी और उसके साथ ही हमारी आज की माता का स्थापना पूरा हो गया और माता का पूजा यहाँ से शुरू भी हो गया है।
तो माता की स्थापना करने के बाद हम आते हैं तुलसी माता के पास, क्योंकि माना जाता है तुलसी माता हमारे घर की पहली भगवान होती है। घर के अंदर जाते वक्त तुलसी माता के दर्शन करते और जा, बाहर जाने के लिए तुलसी माता के दर्शन करके जाना बहुत शुभ माना जाता है। तो हमारे यहाँ तुलसी माता की भी बहुत महत्व है, उनकी भी पूजा की जाती है। तो आप देख सकते हैं मैं तुलसी माता के पास आ गई हूँ और उनको प्रसाद चढ़ाकर उस उनकी बंदावना कर लूँगी तो तुलसी माता की भी पूजा हो जाएगी। तो हम थोड़ा सा चावल रखकर उसके ऊपर दिया रख लेंगे और बंदावना करने के बाद अच्छी तरह से माता को दिया बाती कर लेंगे और हमारी तुलसी माता की पूजा जो है वो ख़त्म हो जाएगी। उससे पहले हम सूर्य देवता को भी पूजा करेंगे। तो ये देखिए मैं चारों तरफ चारों दिगों को बंदावना कर लूँगी और तुलसी माता की पूजा हमारी ख़त्म हो जाएगी। <clears throat> ये मेरा सब हाँ, हर दिन का रूटीन होता है। तुलसी माता के पूजा करते वक्त मैं सूरज देवता की भी पूजा कर लेती हूँ। और ये देखिए तुलसी माता की पूजा करने के बाद आज मैं आपको बताऊंगी कि laxmipuja के दिन आप चौखट को कैसे पूजा कर सकते हैं। घर के जो दरवाजे होते हैं माना जाता है वहाँ पर भी लक्ष्मी जी का वास होती है, इसीलिए कभी भी घर के darwaje को पैर नहीं माना मारा जाता हमारे यहाँ, क्योंकि वहाँ पर लक्ष्मी जी का वास होती है। तो उसे भी हम laxmipuja के दिन पूजा करते हैं। तो ये देखिए आप, हमें वहाँ पर दोनों जो हमारे द्वार के जो दो दोनों तरफ है उन त, दोनों तरफ मैं अच्छे से फूल दे दूँगी। यहाँ पर गोबर नहीं मिलता है, लेकिन गांव में जो होते हैं ना वो गाय के गोबर रखकर उसके ऊपर फूल दिया जाता है। और उसके बाद मैं प्रसाद चढ़ाऊँगी और प्रसाद चढ़ाने के बाद मैं बंदापना करूँगी और दिया कर दिया के साथ पूजा कर लूँगी चौकाट की। और इसके साथ हमारा चौकाट का जो पूजा है वो पूरा हो जाएगा। चौकाट का पूजा बहुत ज़रूरी होता है। laxmipuja के दिन हर घर के जितने भी दरवाजे होते हैं उन सारे darwaje ke pas ही ये पूजा हमारा होता है। चाहे घर के जितने भी दरवाजे हो, सभी darwaje ke pas ही हमारा ये पूजा होता है पहले, और उसके बाद माता लक्ष्मी की पुराण पढ़ा जाता है। तो ये देखिए मैं चौकाट की पूजा कर रही हूँ और फिर उसके बाद इसकी बंदापना कर लूँगी और इसके साथ ही हमारे ये पूजा ख़त्म हो जाएगी और मैं प्रणाम कर लूँगी और ये हमारा पूजा हो जाएगी। तो आपको भी अगर इसी तरह चौकाट की पूजा करना है तो आप कर सकते हैं, या फिर आपके यहाँ किस तरह से ये पूजा होती है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और मुझे आपकी सपोर्ट और हेल्प की बहुत ज़रूरत है, तो please support me and help me and subscribe my channel. तो ये देखिए मैं पूजा कर ली।
और अब मेरी बेटी की स्कूल की टाइम हो गई है, उनकी स्कूल में स्पोर्ट्स चल रहा है तो उसे थोड़ा जल्दी सुबह जाना होता है। तो ये देखिए मैं उसे तैयार कर रही हूँ और उसे तैयार करके उसके बाद उसे स्कूल छोड़ दूँगी, क्योंकि सारा काम करना पड़ता है उसके साथ ही। बेटा जो है वो एक बार उठकर सुबह सुबह फिर दोबारा से सो गया और बेटी को मैंने उठाई और उसे तैयार करके स्कूल छोड़ दिया। उसके बाद हम पूजा घर में चले आते हैं और अभी हम माता जी के पास बैठकर माता लक्ष्मी की पुराण पढ़ेंगे। माना गया है, हमारी इस पुराण में लिखा गया है, जो भी नारी इस पुराण को पढ़ता है उसे बहुत ही पुण्य प्राप्ति होती है। तो हमारे यहाँ laxmipuja में ये पुस्तक या पुराण ज़रूर पढ़ा जाता है एक बार। तो ये देखिए मैं पुराण पढ़ रही हूँ।
ମାଗୋ ସାଗର ଦୁଲଣୀ ନମସ୍ତେ ନମସ୍ତେ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ବିଷ୍ଣୁଙ୍କ ଘରଣୀ। ନମସ୍ତେ କମଳାଳୟ ଅତି ଦୟାବତୀ ସ୍ଥାବର ଜଙ୍ଗମ କୀଟ ଆଦି ପାଳୁ ନୀତି। ତୋର।
शायद आप में से कुछ कुछ इसे समझ नहीं पा रहे होंगे क्योंकि ये हमारी ओडिया भाषा में लिखा हुआ होता है। और इस पुराण में माता लक्ष्मी और जगन्नाथ महाप्रभु की पूरी कथा लिखी होती है और पूजा के सारे नियम, सारे विधि विधान इस पुस्तक में लिखा हुआ होता है। तो मैं सुबह सुबह थोड़ा पढ़ कर रख लूँगी, उसके बाद ही प्रसाद चढ़ा दूँगी बाल धूप का। और बाद में हमारी काम ख़त्म होने के बाद ही मैं पढ़ूँगी पूरा किताब, क्योंकि बड़ा पुस्तक है, एक टाइम में नहीं ख़त्म होता मेरा, तो मुझे बाकी भी सारे काम करना होता है, तो मैं थोड़ा थोड़ा करके दिन में एक बार ज़रूर कंप्लीट कर लेती हूँ पुस्तक को। तो ये देखिए मैं प्रसाद चढ़ा रही हूँ, पहले भगवान गणेश जी को, उसके बाद माता लक्ष्मी को प्रसाद चढ़ाएंगे हम। और प्रसाद के ऊपर हम पानी छिड़क कर उनको प्रसाद लागी कर देंगे माता के पास। और इसके साथ हमारी बाल धूप की जो पूजा हो होती है ना, वो ख़त्म हो जाती है। और इसके बाद हम आरती भी कर लेंगे और हमारी पूजा कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद ही हम दोपहर की संखुड़ी प्रसाद की तैयारी में लग जाएंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैं बंदापना कर रही हूँ। ये जो बंदापना है हमारे पूजा में तीन बार होती है दिन को। जितनी बार पूजा होती है माता की उतनी बार बंदापना होती है। इसमें दूब है, बरकोली पत्र है, चावल, फूल, सारी चीज़ों को मिलाकर माता की वंदना किया जाता है। और इसके साथ ही देखिए मैं माता को प्रणाम कर रही हूँ। और उसके बाद आप जैसे कि आप जानते हैं नारियल की जो चूना के धूप होती है, मैं उससे भी माता की आराधना करती हूँ। वो धूप भी माता को बहुत पसंद है, तो मैं उससे भी लगाना नहीं भूलती। उसके बाद आखिरी में हम माता की आरती कर लेंगे और आरती के साथ ही मेरा जो बाल धूप का पूजा है वो ख़त्म हो जाएगा।
और आप भी माता की दर्शन पूरी तरह से कर लीजिए और माता लक्ष्मी की कृपा आप सब पर सदैव बने रहे। और बस मेरी माता के पास बस यही दुआ है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैं माता को प्रणाम कर रही हूँ और मेरा बाल धूप का पूजा वो ख़त्म हो गया। रुकिए रुकिए, मेरा बाल धूप का पूजा अभी ख़त्म नहीं हुआ है क्योंकि मेरी पूजा ख़त्म होने के बाद कुछ नया मिला मुझे आज। जो फूल है ना, कल कमल का फूल जो माता को बहुत पसंद है वो मिल गया आज मुझे कुछ। आ, मेरे पति जो दुकान गए थे तो वो ले आए, कल नहीं मिला था। मैं पिछली बार गुरुवार को उन्हें कही थी तो वो आज ले आए। तो आप देख सकते हैं कमल का ये फूल है, आ, लाकर आए, लेकर आए हैं दिशा के पापा। तो मैंने सोचा आज चलो, आज माता की कृपा है, माता की सबसे पसंदीदा फूल आज मिल गया, तो इसे हम माता पे चढ़ा लेते हैं माता को। तो ये देखिए मैं माता को कमल का फूल चढ़ा ली और मेरी माँ कितनी खूबसूरत दिख रहे हैं। और ये देखिए उसके साथ मैं माता की विग्रह पर भी फूल चढ़ा लूँगी। इसके बाद आज की प्रसाद में क्या बनाती हूँ और इस बार इस पाली के गुरुवार को माता के प्रसाद में क्या-क्या बनता है मैं अपनी नेक्स्ट ब्लॉग में आपके साथ शेयर करूँगी। तो ब्लॉग में बने रहिए और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल को नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए and support me and help me. और माता लक्ष्मी की कृपा आप सब पर सदैव बना रहे, बस यही कामना है मेरे माँ के पास। तो जय माता लक्ष्मी, जय नारायण, जय जगन्नाथ स्वामी। Bye bye.